Hello and welcome to NewsClick. नमस्कार, मैं paranjoy guha thakurta हूँ। हमारे संविधान में ये लिखा हुआ है, साफ-साफ लिखा हुआ है कि हमारे देश को, देश का जो judiciary है, जो न्यायपालिका है, इसके ऊपर सरकार का कोई इंटरफियरेंस नहीं होना चाहिए, कोई हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। और आज जिस तरह से हमारे सर्वोच्च अदालत में, supreme court of india में, जिस तरह से न्यायाधीश को नियुक्त किया जा रहा है, उनका अपॉइंटमेंट्स जिस तरह से हो रहे हैं, बहुत सारे सवाल उठता है, बहुत सारे प्रश्न चिन्ह है कि सचमुच हमारे देश का जो न्यायपालिका है एक तरह से स्वाधीन तरीका से काम कर रहे कि नहीं। तो इस विषय के ऊपर चर्चा करने के लिए मेरा साथ आज न्यूज़ क्लिक का स्टूडियो में है maneesh chhibber, 20 साल पत्रकारिता कर रहे हैं, वरिष्ठ पत्रकार, Tribune, Indian Express, Hindustan Times, Tiranga TV और आजकल, अ, द प्रिंट के साथ कंसल्टिंग एडिटर हैं। तो मनीष जी, इस विषय के ऊपर आप 6 नवंबर में प्रिंट में लिखा और आपने कहा, आपका जो सुर्खियां हैं आपका लेख का, कि no NJAC but Modi government still manages to have a say on जजेस appointments and transfers. NJAC, National Judicial Appointments Commission, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग। थोड़ा आप सरल भाषा में समझा दीजिए क्यों आपने ये लेख लिखा है।
देखिए, ये, आ, जो ये लेख है ये तो इसलिए लिखा क्योंकि अभी एक जज, चीफ जस्टिस का अपॉइंटमेंट रोका हुआ है। आ, हो जाएगा अभी मेरे ख्याल से, आ, अगले तीन चार दिन में हो जाना चाहिए। लेकिन पिछले, आ, काफ़ी
आप कह रहे हैं जस्टिस अकील अब्दुल हमीद कुरैशी जी का, वो केस में हम आएँगे।
आ, आ, ये, जी, जी, जो गुज-, हाँ, अ, और इसलिए लिखा क्योंकि ये एक सिंगल केस नहीं है। ऐसा मैं पिछले पाँच छः साल से देख रहा हूँ। आ, पहले भी सरकारें नाम रोकती रही हैं, उन पे, अ, सवाल उठाती रही हैं, लेकिन जब कोलिजियम एक बार रीट्रेट कर देता था तो सरकार उसको क्लियर कर देती थी, क्योंकि वो मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर वही कहता है। जो मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर है वो है एक गाइडलाइन है जो गवर्नमेंट और judiciary के बीच में फैसले से बना है कि ये गाइडलाइन हम फॉलो करेंगे, दोनों फॉलो करते हैं। अभी क्या हो रहा है जो, आ, सबसे, आ, मुझे लगता है गलत हो रहा है वो ये है कि judiciary के पास गवर्नमेंट नाम वापस भेजती है कोई क्वेश्चन सवाल, अ, लगा के या ऑब्जेक्शन लगा के, और judiciary अगर उस नाम को क्लियर कर देती है तो गवर्नमेंट उस पर बैठ रही है और लंबे टाइम बैठ रही है।
हाँ अब मैं मैं थोड़ा आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ। आपने शुरू किया आपका लेख जो 2016 में एकदम शुरू हुई थी। उस समय मोदी सरकार ने कोई कारण नहीं दिखाया, मगर कुछ न्यायाधीश की जो आ, उनका जो नियुक्ति है, अपॉइंटमेंट है, जो सिफारिश था, रिकमेंडेशन था, उसके ऊपर बैठा था। तीन जज के ट्रांसफ़र के ऊपर। तीनों का नाम है उत्तरां उत्तरांचल हाई कोर्ट के जो मुख्य जो न्यायाधीश है के एम जोसेफ, वहाँ उत्तर उस समय थे, अब वो अभी supreme court में के एम के एम जोसेफ जी आंध्र प्रदेश और तेलंगाना हाई कोर्ट में उनका ट्रांसफ़र हो गया था।
हम्म, जो उस समय थे अभी supreme court में।
और जस्टिस जस्टिस वाल्मीकि मेहता जी वो अभी गुजर गए हैं, दिल्ली हाई कोर्ट में थे वो, उनको आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र किया गया था, Andhra Pradesh and Telangana high court. और जस्टिस एम आर शाह जो गुजरात का जो हाई कोर्ट है, वहाँ से मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट। तो आज जैसे आपने लिखा है, के एम जोसेफ जी और जस्टिस एम आर शाह दोनों अभी हमारे जो supreme court है, जो सर्वोच्च सर्वोच्च जो अदालत है, जो न्यायालय है, वहाँ पे वो जजेस हैं। तो ये केस आपने क्यों
देखिए वो इसलिए, हाँ, क्योंकि ये देखिए ट्रांसफर्स में गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं है, कोलिजियम रिकमेंड करता है गवर्नमेंट।
आपने उल्लेख किया आपका लेख में, ये कोलिजियम क्या है जरा समझ सम, सम, समझा दीजिए।
देखिए कोलिजियम ये है कि आ, जो सेकंड जजेस केस और थर्ड जजेस केस के बाद एक पहले क्या होता था, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नाम रिकमेंड करते थे, गवर्नमेंट अपॉइंट करती थी और प्रेसिडेंट अपॉइंट करते थे। अभी बाद में supreme court में आया कि भाई एक सिस्टम बनना चाहिए जिसमें थोड़ा एक लार्जर कंसेंसस इवॉल्व होना है।
तो एक तरह से एक समिति होना चाहिए और वो समिति ने सिफारिश करेंगे और फिर उसके बाद सरकार मान लेंगे और फिर राष्ट्रपति उसको कहेंगे कि हाँ आप इनका अपॉइंटमेंट करिए।
सम, हाँ, समिति, हाँ जी, हाँ, मान ले, जी जी, जी। और कलीजियम डिसीजन लेने से पहले सरकार के इनपुट्स लेता है, इंटेलिजेंस ब्यूरो के इनपुट्स आते हैं, स्टेट गवर्नमेंट्स अगर हाई कोर्ट के जज की नियुक्ति है उसमें स्टेट गवर्नमेंट्स के इनपुट्स आते हैं, तो सारा कोलिजियम समझता है, अच्छी तरह देखता है। और कई मैंने अभी देखा है कई मामलों में तो ऐसा हुआ है कि ज़रा सा अगर किसी तरह से इंटेग्रिटी पे सवाल उठा है कैंडिडेट की तो उसको रोका है कोलिजियम ने। लेकिन इन तीन केसों में खास ये था कि तीनों ट्रांसफ़र केस थे और because इनमें से दो जस्टिस वाल्मीकि मेहता जो अब नहीं रहे और जस्टिस एम आर शाह जिनको सरकार चाहती नहीं थी कि वो वहाँ से अपनी हाई कोर्ट से हटे।
अच्छा, आप ये कह रहे चाहते नहीं, ये कैसे आप कह सकते हैं? आप ये भी लिखा कि ये कभी लिखित रूप में नहीं होता।
देखिए नहीं,
आपने कहा उस समय का जो भारत के जो मुख्य न्यायाधीश थे, जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे, टी एस ठाकुर जी, तीरथ सिंह ठाकुर जी, उनके साथ जबरदस्त एक एक झगड़ा हुई थी, मगर कुछ कुछ तो लिखा नहीं है, कुछ आप सिर्फ अनुमान कर रही है इससे।
बिल्कुल नहीं, नहीं, नहीं कर रहे हैं क्योंकि अनुमान <laughs> नहीं है ये, इसमें कोई आ, अब मैं काइट फ्लाइंग नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि जब हम लोग लिखते हैं कुछ, खासकर जब judiciary के बारे में लिखते हैं, तो हम लोग जब तक चार जगह से उसको कंफर्म नहीं करते, आई मुझे पता है कि सरकार ने खुद जस्टिस ठाकुर को एक दो बार कहा कि भाई, और सरकार की तरफ से उनको कहा गया था कि आप ये नाम आप इस पर रिकंसिडर के, उन्होंने माना नहीं, वो अड़े रहे,
और उन्होंने माना नहीं। और फिर उन्होंने जब उनका टर्म खत्म हो गया था,
अगले चीफ जस्टिस ने कर दिया। अब लेकिन देखिए
यानी कि उसके बाद तो हमारे
जस्टिस खेहर आ गए थे।
खेहर आए, जे एस के जगदीश सिंह खेहर।
अब मैं मैं नहीं सम, जानता, हाँ जी, मैं नहीं जानता हूँ कि मैंने कहीं ये नहीं लिखा कि उनकी ट्रांसफ़र इस वजह से हुई कि ये करप्ट थे, मैंने ये नहीं लिखा है कि इनकी ट्रांसफ़र किसी दबाव में हुई। इट वॉज, देखिए supreme court कहता है ट्रांसफ़र इज़ नो पनिशमेंट, ये supreme court की जजमेंट्स है, हज़ारों जजमेंट्स हैं।
मगर आप आप जैसे ये जैसे आपने जज अकील अब्दुल हमीद कुरैशी के बारे में कह रहे, आप अगर एक तरह से ऐसा जज को आप मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय, वहाँ से आप चीफ जस्टिस है, मुख्य न्यायाधीश है, उनको अगर आप अचानक त्रिपुरा में भेज देंगे तो इसका मतलब आपका लेख में लिखा है एक तरह से उनको आपने तंग किया, एक तरह उनको आपने परेशान किया, क्योंकि आप एक सीनियर जज है मध्य प्रदेश से, अचानक आप त्रिपुरा में, और फिर आप कह रहे हैं कि ये supreme court कह रहे हैं transfer is not a punishment.
नहीं देखिए वो नहीं, मैं उसमें समझाता हूँ, जो Justice kureshi हैं वो ओरिजिनली गुजरात हाई कोर्ट के जज हैं। इस जब इनका पहली बार नाम चला कि इनको चीफ जस्टिस बनाने का टाइम है, गुजरात से इनको भेजा गया बॉम्बे। फिर इनका नाम चला कि हम इनको चीफ जस्टिस, क्योंकि सीनियर, काफ़ी सीनियर है ये, सीनियरिटी में के हिसाब से इनका नंबर आना चाहिए। गवर्नमेंट ने अपने लेवल पे डिसाइड किया कि नहीं जी, मध्य प्रदेश में इनका एक्सपीरियंस नहीं है, क्योंकि मध्य प्रदेश इस देश की चार बड़ी हाई कोर्ट्स में से एक है, कि इतनी बड़ी हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनने के लायक इनके पास एक्सपीरियंस नहीं है। चलो मैं मैं मानता हूँ कि हालांकि ऐसा नहीं है, पहली टर्म में आदमी चीफ जस्टिस बनता है और बिना किसी एक्सपीरियंस के बॉम्बे हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हुए, दिल्ली हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बने, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन चलिए हम मान के चलते हैं कि एक्सपीरियंस कम था। सरकार ने क्लियरली मतलब एक इंडिकेशन दिया कि हम इनको इस बड़ी हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस नहीं बनाएंगे। आपने और सरकार ने वो फाइल गवर्नमेंट को, कोलिजियम को वापस कर दी। अब मैं मानता हूँ सरकार से ज़्यादा दोष इसमें कोलिजियम का है। देखिए कोलिजियम को चाहिए था रीइटरेट करता। एक आप, अब आप मुझे बताइए, आप मध्य प्रदेश में आप कहते हैं इनके पास एक्सपीरियंस नहीं है, तो by that logic if somebody is a bad जज in X high court, he will be a bad जज इन वाई हाई कोर्ट।
अच्छा, आप सवाल, आपने जो लेख लिखा है प्रिंट में, आपने कहा है कि हमारे supreme court की सबसे उच्च सर्वोच्च अदालत के एक न्यायाधीश जो अभी रिटायर किया मदन लोकुर जी ने, उन्होंने ठीक कहा कि ये एनजेएसी यानी कि राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स कमीशन, घूम फिर के पीछे का दरवाजे से वापस आ गया। क्यों आप कह रहे? और आप कह रहे क्योंकि हम आपका जो कॉलेजियम है, जो जजेस का जो समिति है, ये कमजोर हो गए।
देखिए, कमज़ोर इसलिए हुआ हो गए कि सरकार की अगर आप देखिए, मैं मेरा ये मानना है जहाँ भी आप लोग कंसिडर करेंगे नाम, वहाँ गिव एंड टेक होता है। ये आज नहीं है, पहली सरकारों में भी होता रहा कि अच्छा जी ये कैंडिडेट पे ये सवालिया निशान है, इसको यहाँ मत भेजिए, वो ठीक है। लेकिन जब कोलिजियम सरकार की हर बात मानना शुरू कर दे तो कोलिजियम, देखिए जुडिशियल इंडिपेंडेंस हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक अभिन्न अंग है, उसके बाद आगे कुछ नहीं, बिल्कुल काम करना
बिल्कुल एकदम स्वतंत्रता से, स्वाधीनता से, और आपका न्यायपालिका के काम के ऊपर एकदम कोई हस्तक्षेप होना नहीं चाहिए।
नहीं चाहिए। और
आप आप और ये अधीन बन गया आप कह रहे हैं
हाँ, और दूसरा appointments, judiciary India is possibly एक ही एकमात्र देश है जहां जजेस अपने को खुद अपॉइंट करते हैं, ठीक है, कोलिजियम सिस्टम के थ्रू लेकिन नियुक्त करते हैं।
जी, अपने आप को नियुक्ति कर।
लेकिन वो भी हम मान के चलते हैं कि इनकी इंडिपेंडेंस के लिए ज़रूरी है, क्योंकि supreme court ने कहा है। अब ये कैसी इंडिपेंडेंस के जहां गवर्नमेंट का मन करता है वो सवाल उठा देती है और कोलिजियम झुक जाता है।
मनीष जी, आपने कहा पिछले सरकार भी ऐसे किया था, मगर ये भी आप बाद में बाद में आपका लेख में ये आ रहा है कि मोदी सरकार ने सबसे ज़्यादा आज एक तरह से घूम फिर के न्यायपालिका को कमज़ोर कर दिया। और ये जो Justice kureshi, कुरैशी का जो केस आपने बताया, लगभग एक साल चल रहे उसका उसका अपॉइंटमेंट नियुक्ति के ऊपर।
हाँ सर देखिए, हाँ, और देखिए उसमें सर उन मतलब इसमें इससे पहले मैंने एक लेख लिखा था आज से पाँच छः महीने पहले कि क्या-क्या वजह दी थी Justice kureshi को गवर्नमेंट ने रीजंस दिए थे कि ये, और इंक्लूडिंग द फैक्ट एक रीज़न ये भी था कि जी ये बहुत प्रो माइनॉरिटी है, जो कि बिल्कुल गलत था। मैंने उनकी जजमेंट्स पढ़ी हैं, लेकिन उन्होंने अब अब एक जज है, अब let's say there is a Sikh जज who handles cases, जो सरदारों के केसेस, सिख पॉपुलेशन के केसेस हैंडल कर रहे हैं, कल को कोई उन पे सवाल उठा देगा ना?
ये भी आपका राय है, आपका अभिव्यक्ति का स्वतंत्रता है, मगर आप कह रहे हैं ये बायस्ड है।
नहीं, लेकिन गवर्नमेंट ने, नो, मैं नहीं कह रहा हूं, गवर्नमेंट ने केस बना के भेजा कोलिजियम को, मैंने वो स्टोरी किया इससे पहले। मेरा कहने का मतलब यह है, देखिए सर, कि अगर judiciary को इंडिपेंडेंस दिया है और इंडिपेंडेंस इन अपॉइंटमेंट्स, नियुक्तियों में इंडिपेंडेंस दिया है, तो judiciary का काम है अपनी उस नियुक्ति, अपनी उस इंडिपेंडेंस को प्रोटेक्ट करना।
अच्छा, आप कह रहे हैं आपका लेख में कि ये Justice kureshi का केस, इसके ऊपर सुर्खियां आ गया, मगर ऐसे और भी केस है।
बहुत है।
आप जैसे 15 अक्टूबर के कह रहे हैं जो supreme court का जो कॉलेजियम है, तीन बार, एक बार नहीं, एक दो तीन बार कहा जो उनका जो सिफारिश है, कर्नाटक का एक जुडिशियल ऑफिसर कृष्णा भट्ट, उसको जज बना दीजिए हाई कोर्ट में, ये अभी तक हुआ ही नहीं।
कृष्ण भट्ट।
क्या ऑब्जेक्शंस है हमें मालूम नहीं है, मगर ये 2016 से चल रहे हैं ये केस। एक और केस हमने किया जस्टिस दमा शेषाद्री नायडू, सितंबर दो हज़ार, हाँ, 2017 का केस है।
ट्रांसफर का केस है,
उसका कहना था उसका ट्रांसफ़र हो जाना चाहिए वापस, उनका जो जिस जिस हाई कोर्ट में उन्होंने काम शुरू किया, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, ये भी
आंध्रा फंसा रहा, नहीं किया।
हाँ केंद्र सरकार बैठे हैं इसके ऊपर।
तो यही मैं कह रहा हूँ सर, ये जो एनजेएसी के थ्रू करना चाहती थी सरकार, वो नहीं कर पाई, तो अब बैकडोर से कर रही है। और इसलिए कर पा रही है क्योंकि जो कलीजियम है, जो supreme court की टॉप के जजेस हैं, वो लोग कमज़ोर हो गए हैं। क्यों हो गए मुझे नहीं पता है, लेकिन देखिए पुश बैक होना, इंस्टीट्यूशनल इंटेग्रिटी को मेंटेन करना, जो उस इंस्टीट्यूशन को चला रहे हैं उन लोगों के हाथ में होता है, पुश बैक नहीं है।
तो अगर अच्छा, अगर हमें आने वाले समय में ये जो हमारे जो संविधान में लिखा है कि हमारे जो न्यायपालिका एकदम स्वाधीनता से, स्वतंत्रता से काम करेंगे और इनका काम में भारत सरकार, केंद्र सरकार, मंत्रालय, लॉ मिनिस्ट्री, प्रधानमंत्री, जिसका भी नाम कहिए, कोई इंटरफियरेंस होना नहीं चाहिए, एकदम बिल्कुल हस्तक्षेप होना नहीं चाहिए। तो आज अगर नहीं हो रहे, आप आप क्या सलाह देंगे, क्या क्या होना चाहिए? एक तरह से सरकार का जो करना है हर सरकार करेंगे, आप कह रहे हैं the judiciary is more to blame, जिम्मेदारी वो ज़्यादा ज़्यादा जिम्मेदार है, वो उनका जिम्मेदारी ज़्यादा है।
देखिए मैं या आई मैं बिल्कुल ये मानना हूँ और ये मैं बिल्कुल पूरे मैं पिछले 20 साल से judiciary देख रहा हूँ और मैंने तब से देखनी शुरू किया। देखिए judiciary में इश्यूज, करप्शन, प्रॉब्लम, सवाल उठना, अपॉइंटमेंट्स गलत होना, कोलिजियम सिस्टम ओपेक होना, ये सब पुराने हैं, नहीं, आज नहीं खड़े हुए हैं, पिछले छः साल में ये इश्यूज नहीं खड़े हुए हैं, मोदी सरकार आने पे नहीं हुआ ये। judiciary में प्रॉब्लम्स जो इंट्रिंसिक प्रॉब्लम्स है, अंदरूनी प, प, सर फर्क ये पड़ा कि जो judiciary के टॉप पे बैठे हैं लोग, वो लोग किसी वजह से सरकार से, मतलब मैं अगर साफ लफ्ज़ों में कहूँ कि सरकार में पुश बैक नहीं कर रहे, वो सरकार अगर उनको सरकार आंख दिखा रही है तो वो वापस सरकार को आंख नहीं दिखा रहे हैं, जबकि इन लोगों का काम है कि ये अपनी इंडिपेंडेंस के लिए लड़ें।
तो आज क्या फर्क पड़ा?
सर सरकार आपने, आपका कानून कह रहा है, अगर आपको एनजेएसी, अगर आपको लगता था, judiciary को लगता है, आज भी मैं ये बात कह रहा हूँ कि अगर judiciary को लगता है कि सरकार का रोल होना चाहिए तो आप एनजेएसी को रिव्यू करके ख़त्म कीजिए, आप बोल दीजिए सरकार का अपॉइंटमेंट्स में रोल रहेगा। लेकिन supreme court की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच की जजमेंट है फोर वन की, जिसमें justice Chelameswar was the only dissent, तो बाकी चार जजेस जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, बाद में दो लोग उसमें चीफ जस्टिस बने, उन लोगों ने कहा नहीं होना चाहिए, तो सॉरी एक ही जस्टिस खेर।
अकेला उन्होंने डिसेंशन,
मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर आपने, अगर आप सरकार का इंटरफेरेंस नहीं बर्दाश्त करना चाहते हैं तो आपको ये बात कड़े शब्दों में सरकार को बतानी पड़ेगी। और बताने का एक ही तरीका है कि जब सरकार आपको किसी फ्रिवलेस ग्राउंड पे, मैं नहीं कह रहा कि सरकार हर फाइल जब वापस भेजती है उसमें ग्राउंड नहीं होते,
ठीक है, मैं समझ गया। तो आपका संक्षिप्त में अगर आप कहना चाहेंगे तो हमारी जो न्यायपालिका है, हमारे जो न्यायाधीश है, जो सर्वोच्च अदालत में है, इनका रीढ़ और इसमें और और शक्ति होना चाहिए,
रीढ़ की हड्डी बहुत ज़रूरी है, spine is most necessary. Sir देखिए, सरकार कोई भी हो, मैं बार बार ये कह रहा हूँ, सरकार कोई भी हो वो कोशिश करती है हर इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन को दबाने की, लेकिन उस इंडिपेंडेंस को बचाने का काम जो वो इंस्टीट्यूशन के चला रहे हैं उन पे है।
उनको वो दबाव दबाने के लिए। ठीक है, धन्यवाद मनीष जी हमारे NewsClick के स्टूडियो में आने के लिए, और आप लोग देखते रहिए NewsClick.
धन्यवाद आपका भी।